हेलो गाई, इसमें प्रियंका, आपका मेरी कीचन में स्वागत है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखें, आज हम गोवी गाजर मूली का अचार बना के त्यार करेंगे, सालों तक चलेगा, खराब नहीं होगा, इस तरीके से जरूर बनाए, देख सकते हैं या आप य लिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आजहर बनाना सुरू करते हैं, देखें हमने चूले पे पैन को रख दिया है, अब इसमें हम डालेंगे शर्फो का तेल, हमने इक ले रखा हैं, देखें, हमने एक बढ़ा चंभच के नुषार हम इसमें शर्फो का तेल डाल देंगे, और देखें हमें लेकर सबसिया का अचाय बनाएंगे देखें हमने कोभी को उबाले उबाल के और उबने रख सुखाद रख के और आंदर पर अधर लेगा इसको पानी इसका सूख चुका है देखे इसको भी हमने साफ करके चिलका गाजर का इसको हमने सुखा लिया है और यह हमें मूवी ले रखी है इसका भी हमने चिलके को हमें साफ करके ले लिया है देखे तेल गरम हो जाने के बाद इसमें हम जीरा डालेंगे तेल गरम हो जाने के बाद तो शोटे मसाले डालेंगे इसमें दिखा देते हैं देखिए यह मंगरेजा मंगरेजा बोला जाता मांगरेज यह अजवाइन हम ले रखे हैं हमनी खड़े सवम्थ ले रखे थे टेल गरम हो गया आझट उन्हीं कि अपन करना इसके बाद से हम भी अचार डाल देंगो इस तरीके से आप अचार बनाएंगे सालों साल चलेगा खराब नहीं होगा वक्त ही स्वादिष्ट अचार बन के क्यार होगा देखे अब इसे हम भोबी को डाल देखे अच्छे से इसमें तेल लग जाया देखे इस जाब बनाएंगे अचार का स्वाद बहुत जादे बढ़ जाता है बहुत ही स्वादिष्ट अचार बनके त्यार होता है इसे हम अच्छे से ऐसे कर देते ही कि तेल अच्छे से गोबी पे लग जाए उसके बास से हमने जो और सबसिय अपने हैं इसको हम डालेंगे देखे अब इसे अच्छे से लग जाना चाहिए इस पत लिखें अब इस समय हम डाल देंगे ये गाज़र जो पूंने गाज़र को साथ करके लिया था और ये मूँधी इसको भी हम डाल देते हैं देख间 अब ये इसे डाल देए अचछες से अब इसे हमें मिला देए इस तरीके से आप आचार बनाएंगे अचार ख्राम नहीं होते हैं साल ऑसाल चलते हैं देखे अच्छे से मिला देते हैं इसमें मसालों की खुस्बू बहुत अच्छे से चलि जाती अंदर इस तरीके से बनाने से अब इसे अच्छे से तेल के साथ हम मिला देते हैं उसके बाद हम मसाला तयार करेंगे देखे यह मिल चुका है तेल के साथ हमने इसे अच्छे से मिला के तयार कर लिए अब चलिए मस दालेत अब है कि अजिअ कि दिसमें तुल्स सब्सक्राइब करन निदेखिए तल अभी गरान के माशनुरी यहां था इसमें थो रहाया निदम रख्षकरा अजिरे कि थी ही देखेर अच्छे सर्चरौ सब्सक्रार मी कि अजिसा में अच्छा गराब करनी होता सालो साल चलता है कि देखें विन्यगार भी डाल पिशे पिला धिया है चलिए अब आगे साले की तैयारी करते हैं मसालों को भूनेंगे देखिए हमने चूले पे कराई रख दी है अब इसके लिए हम मसाला त्यार कर लेते हैं देखिए जीरा और यह हमने जो राई होती है बनार्शी वो आमने ले रखे यह पीली वारी राई हमने ले लिए काली मेर सौंप यह हमें धनिया ले रखा है अब इनको हम डाल के भूम करते हैं लोगने दिए Näख से चलाते हैं मसालो को भूमने की हुश्यनिया दे चल्चनास से अज़िए भावडर की भूमने के हैं उसके बार्थ मदार्ट पावडrd नσιं अवरामे और बार्ट पावडर नभी अ कि मतलब मसालो तो यहाँ थी तरीक्वे म्में इसे हलका हलका सब भून लेंगे और इसमें हम डाल देते हैं इसमें हम डाल देते हैं अचार बनाते हैं तो नमक भी हम डाल के साथ में ही भून लेके हैं में चाहार में इसे डाल के साथ में मसालों के तयार करेंगे, खरार dump मीद्स भूम के तयार कर सेगगे अच्छी। ऐसे भी आधी खते किससे घूनके तयार करें और अए रिखेंगर मसाले भूनके तयार करेंगे कि छोली है। इसका हम दर-दर तयार करेंगे। देखिये मसाले ठंडे हो गए हैं हैं अब इसे हम पाउडर करने। मिक्सार यार ले रखा हैं। अब इसमें हम डालके पाोडर तयार करेंगे। अब इसे हम साढ़रें कर लेते हैं। कि में देखिया है डिएमें मसाले को हमने दर दरा पाउडर तैय Angeb अब इसमिंसे हम थोड़ासा डाल देतें अभी ज्यादे नहीं डालें जिसके जरोत के नुसार हम डालेंगे और हमने यह तीक के राल-अनुसार लाल-मीर्स ब explains इस जरौत के अनुसार इसमें हम तेल करके रखा हुए पहले से हम अचार जब बनाते हैं, पहले से ही मिखली झालक। हैं कभी भी जा बना थे सामये तेल को गरम करके ही डाले अच्छे से हमें अच्छा अच्छा के duża टेष्टी मारों के तयार होता है इस तरी का से आप आच्छा बनाइंगे बहुत स्वाजिस्ट तरह से सालों साल चलेगा खृम नहीं होगा देखे, इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल देते हैं, हमने गरम करके रखा था, हमने दूसरा अचार बनाया था, बच गया थी इतना, और हम गरम करके क्या करते हैं, बॉटल में तेल रख देते हैं, जब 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 पड़ता है, अपना अचार फटापट बना लो, तेल गरम करने कि जुरूरत ने पड़ेगी गरम करो ठंडा करो फिर देखे हमने इसे अच्छे से मिला दिया देखिए इस तरीके से हमने गोभी जाजर और मूली का अचार हमने बना के तयार कर लिया अगर आपको रेश्पी समझ में आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें देखिए हमारा अचार बनके हमने अपने अचार को बना के तयार कर लिए आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी अचार बनके तयार हुआ है देखिए